हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका RG STUDY में। NBE भर्ती 2020 के लिए टेस्ट नंबर 26, 26 नंबर का टेस्ट है। आज हम टेस्ट को 30 तक पूरा कर देंगे, ठीक है। और सभी के सभी जीएस क्वेश्चंस रहेंगे, जल्दी जल्दी देख लीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा सभी में, ठीक है। यदि आप लोग नए हैं, पहली बार विजिट किए हैं तो ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्या है क्वेश्चन कि मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है। तो मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है ये बता, सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र दोनों जब मिल जाते हैं क्या हो जाते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था कहलाते हैं, ठीक है। यदि प्राइवेट और सरकारी सेक्टर जब मिल जाते हैं तो क्या हो जाता है आपका, ये हो जाएगा आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था, ठीक है। सबसे इजीएस्ट वे में आपको पता चल जाएगा। भारत की सिफारिश पर किस दिन को संयुक्त राष्ट्र दिवस अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाने की घोषणा की है? किस दिन चाय दिवस मनाने की घोषणा की है? तो 21 मई को चाय दिवस मनाने की घोषणा की है। कौन? संयुक्त राष्ट्र द्वारा, ठीक है। तो हम लोगों का हो जाएगा क्या, 21 मई, ठीक। चलिए अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है कि सबरीमाला निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? कभी कुछ दिन पहले की बात है, लगभग 6 से 7 महीने पहले सबरीमाला जो मंदिर है बहुत ज़्यादा चर्चा में रहता था। कहाँ है अब? केरल राज्य में स्थित है। कहाँ पे? केरल राज्य में स्थित है। बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा है सबरीमाला मंदिर, ठीक है। चलिए अब ये कहाँ, पटनामथिट्टा नाम है, पतनामथिट्टा नामक जिले में अवस्थित है और यह अयप्पा भगवान की, इसका अयप्पा देव देवता की मंदिर है, ध्यान दीजिए, केरल में स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है कि सुल्तान महमूद कहाँ का शासक था? सुल्तान जो महमूद था वो कहाँ का शासक था? शासक था। वह कहाँ का शासक था? गजनी का शासक था। कहाँ का? गजनी का शासक था, ठीक है। सरदार गजनी के शासक सुबुक्तगीन का पुत्र था यह। चलिए अगला है 40 नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है आपका 40, दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश क्या था? तो दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश जो था लोदी वंश था। क्या था? लोदी वंश था अंतिम सल्तनत, ठीक है। इस वंश का संस्थापक की बात करें यदि तो बहलोल लोदी था। बहलोल लोदी जो कि अंतिम शासक था इब्राहिम लोदी, ठीक है। शुरू में जो स्थापना किया था लोदी वंश की, कौन था? बहलोल लोदी, बहलोल, ठीक है। और अंतिम, इसका यदि अंतिम की बात करें, अंतिम कौन था? इब्राहिम लोदी इसका अंतिम शासक था, ठीक है। अगला चलते हैं, डीआरडीओ ने 11 मई 2019 को कौन सा दिवस मनाया था? तो 11 मई 2019 को कौन सा दिवस मनाया जाता है ये भी बता दीजिए आपका। तो डीआरडीओ क्या हो जाएगा आपका, कौन सा दिवस मनाया था?
सीधे सीधे बन जाएगा आपका कौन सा? राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस। नेक्स्ट है, अवंती मेगा फूड पार्क की स्थापना किस राज्य में की गई है? तो Avanti made mega food park की स्थापना किस राज्य में की गई? तो अवंती का आपका हो जाएगा आंसर मध्य प्रदेश में, एमपी में। ठीक है, मलयालम ने, मलयालम के किस कवि ने साहित्य जगत में उत्कृष्ट योगदान हेतु पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार जीता? कौन जीता पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार? आपका मलयालम के किस कवि, मलयालम के कवि हैं। ठीक है, यहाँ तक आपको हिंट मिल चुका है। तो अक्कितम अच्युतम नंबूदरी, कौन? अक्की, अक्कितम अच्युतन नंबूदरी पचपनवां ज्ञानपीठ पुरस्कार जीते हैं, जो कि साहित्य जगत में मिलता है आपका ज्ञानपीठ पुरस्कार। कहाँ के हैं आपके? ये हैं मलयालम कवि हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी एक रिपोर्ट के अनुसार किस वर्ष तक पृथ्वी का तापमान 3.2 डिग्री सेल्सियस बढ़ने के आसार हैं? तो किस वर्ष तक आपके बढ़ने के आसार हैं? तो 2021 तक, कितना? 2021 तक बढ़ने के आसार हैं 3.2 प्रतिशत, थ्री पॉइंट टू डिग्री। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है क्वेश्चन क्या कर रहा है अगला कि किस भारतीय तीरंदाज ने 21वीं एशियाई चैंपियनशिप की महिला व्यक्तिगत रिकर्व स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था? ये किसके, कौन से कमाल करने वाली हैं? तो आपके हो जाएगा यहाँ पे कौन सा आंसर क्या है? तो दीपिका कुमारी। कौन है? दीपिका कुमारी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, कौन सा भारतीय महिला मुक्केबाज खिलाड़ी ए आई बी ए के पहले एथलीट आयोग में सदस्य के रूप में चुनी गई हैं? कौन चुनी गई है यहाँ पे? तो सरिता देवी। कौन है? सरिता देवी। ठीक है, अब ए आई बी ए क्या है? International boxing association, international boxing association. ठीक, ये है। कौन चुनी गई है पहली आपके? यहाँ पर जाएगा सरिता देवी। ठीक है, नेक्स्ट है, गुप्त काल के चांदी के सिक्कों को कहते थे, क्या कहते थे गुप्त काल में चांदी के सिक्कों को? चांदी के सिक्कों को गुप्त काल में रुपयक कहा जाता था। क्या कहता था? रुपयक कहा जाता था। ठीक है, चलिए, और सोने के सिक्के को क्या कहा जाता था? दीनार। ये देखिए सोने का सिक्का था, इसे दीनार कहा जाता था, और चांदी के सिक्कों को रुपयक कहा जाता था।
आपका हो जाएगा नेक्स्ट, वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग पहले किया गया था? तो वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का प्रयोग पहले किया गया था यह हमें बताना है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? सीधे सीधे तांबा हो जाएगा। जो लोग डेली वीडियो देख रहे हैं उन लोगों को पता होगा कि यह क्वेश्चंस पहले भी एक बार आ चुका है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वह मौलिक अधिकार कौन सा है जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के साथ संविधान का दिल कहा जाता है, the heart of the constitution कहा जाता है, और कौन सा आपका है ऑप्शन बताइए। यहाँ पर हो जाएगा आप लोगों का आंसर क्या? संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32, आर्टिकल 32 को कहा जाता है। नेक्स्ट की बात करें, भारतीय संविधान लागू हुआ था, कब लागू हुआ था भारतीय संविधान? तो भारतीय संविधान कब लागू हुआ था आपका हो जाएगा आंसर सीधे सीधे यहाँ पे आंसर है, कई लोग बता सकते हैं, कई बार मैं खुद बताया हूँ, 26 जनवरी 1950। और कब बनकर तैयार हुआ था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, ये ध्यान रखिए। नेक्स्ट है, राष्ट्रपति के चुनाव का निर्णय कौन करता है? राष्ट्रपति के चुनाव का निर्णय कौन करता है ये हमें बताना है। तो राष्ट्रपति के चुनाव का निर्णय सीधे सीधे सर्वोच्च न्यायालय करता है, सुप्रीम कोर्ट करता है और कोई नहीं। भारत के नियंत्रण और महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है आपका? यहाँ पर हो जाएगा राष्ट्रपति के द्वारा। नेक्स्ट है, विश्व के कुल भूभागीय क्षेत्रफल में भारत की भागीदारी कितने प्रतिशत है, ये हमें चेक करना है, बताना है। तो 2.4 प्रतिशत है। कितना? 2.4 प्रतिशत परसेंट, ठीक है। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूरा <clears throat> वर्ल्ड का है, यानी विश्व के भाग का है, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट है 2.4, दो दशमलव चार प्रतिशत, बहुत ध्यान से देखें। पोर्ट ब्लेयर अवस्थित है, पोर्ट ब्लेयर अवस्थित कहाँ अवस्थित है पोर्ट ब्लेयर? तो हो जाएगा आपका क्या? दक्षिणी अंडमान में। कहाँ है? दक्षिणी अंडमान में। चलिए अगला है कि किस राज्य की सीमा चीन से जुड़ी हुई है? तो किस राज्य की सीमा जो है चीन से जुड़ी हुई है? तो अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। इसकी अरुणाचल प्रदेश की सीमा चीन से जुड़ी हुई है, ठीक है। चलिए आगे, निम्नलिखित में से कौन समय की इकाई नहीं है? समय की इकाई कौन सी इसमें जो है नहीं है? तो जानते हैं माइक्रो सेकेंड समय का है, नैनो सेकेंड समय का है, सेकेंड समय का, लेकिन जो प्रकाश वर्ष है ये किसकी है? दूरी की इकाई है, न कि समय की इकाई है, ध्यान रखे रहिए। चलिए नेक्स्ट है कि मनुष्य लिफ्ट में कब अपना भार महसूस करता है?
अपनों को भारी महसूस करता है कब? लिफ्ट में। तो जब त्वरण के साथ लिफ्ट ऊपर जाती होगी, आप जब यदि लिफ्ट में बैठे होंगे तो आप महसूस कर रहे होंगे कि जब आप ऊपर जा रहे हैं एक गति से त्वरण के साथ, तो आप लोगों को लगता है कि बहुत तेज हो गया, भारी हो गया, तो ठीक है, अपना भार महसूस करते होंगे। नींबू का रस का लगभग पीएच मान क्या होता है ये बताना है हमें। क्या हो जाएगा यहाँ पे? दो दशमलव चार, क्या दो दशमलव चार होता है, ये ध्यान रखिए। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो शरीर की सबसे बड़ी हड्डी फीमर होती है, ठीक है। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी क्या है? फीमर होती है, ठीक है। जो कहाँ पाई जाती है? जांघ की हड्डी पाई जाती है, जो कि पैर में जांघ हो तो वहीं पे पाई जाती है फीमर, ठीक है। चलिए और सबसे छोटी भी बात कर लेते हैं यहीं पे, तो स्टेपी जो है कान की पाई जाती है, कान, ठीक। चलिए घटिया, घटी, घटिया वस्तु के लिए मांग गिरती है जब, घटिया वस्तु के लिए मांग गिरने लगती है अपने आप से, कब गिरने लगती है? जब आय बढ़ने लगती है। किसी भी यदि घटिया चीज़ की आय जब बढ़ाएंगे आप तो आ, मांग तो घटेगी ना, क्यों लेंगे यदि आपका महंगा भी रहेगा और ख़राब भी रहेगा तो, ठीक। चलिए आगे, वॉल स्ट्रीट किससे के लिए प्रसिद्ध है? तो वॉल स्ट्रीट जो है किसके लिए प्रसिद्ध है ये हमें बताना है। तो वॉल स्ट्रीट यहाँ न्यूयॉर्क का स्टॉक एक्सचेंज स्थित है, यहाँ न्यूयॉर्क का स्टॉक एक्सचेंज स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, सूची एक को सूची दो से मिलान करना है। क्या है? शशि थरूर, शशि थरूर, देखिए सूची एक को सूची दो से मिलान कर लीजिए। क्या है? शशि थरूर किससे संबंधित? लेखक और उनकी पुस्तकें हैं, लेखक और उनके पुस्तकें हैं। देखिए शशि थरूर हैं सो बिजनेस लिखे हैं, और अमिताभ क्या लिखे हैं? तो अमिताभ लिखे हैं circle of reason. Anita Desai क्या लिखी हैं? अनीता देसाई लिखे हैं clear light of day, clear light of day. Vikram Chandra क्या लिखे हैं? विक्रम चंद्र एक ही बचा, love and longing in Bombay, love and longing in Bombay ये पुस्तक है, ठीक है, इंपॉर्टेंट रहता है पुस्तक हमेशा से ही। तो हो जाएगा आप लोगों का आंसर ए। नेक्स्ट निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित है? एक युग्म सुमेलित है, कौन सा युग्म सुमेलित है? तो यहाँ पर हो जाएगा आपका ह्यूटे, ह्यूटोए, क्या स्प्रिंग टाइगर, ह्यूटोए स्प्रिंग टाइगर आपका यही एक इंपॉर्टेंट आपका जो मिलान है और बाकी नहीं है। स्प्रिंग टाइगर ह्यूटोए की बुक है, ये लेखक हैं और इनकी बुक है स्प्रिंग टाइगर, ठीक है। और यह जो स्प्रिंग टाइगर किसके जीवन पर आधारित है? सुभाष चंद्र बोस के जीवन पर आधारित यह पुस्तक है, ठीक है।
चलिए, और जो ये है टूवर्ड्स स्ट्रगल है, ये किसकी? जयप्रकाश नारायण की है पुस्तक है, न कि सुभाष चंद्र बोस की है, ठीक है। चलिए आगे है विष्णु चिंचालकर। विष्णु चिंचालकर कौन थे? तो विष्णु चिंचालकर चित्रकार थे, चित्रकार थे, ठीक है। और ईश्वर पूजा की जागर पद्धति प्रमुख होती है। जो ईश्वर की पूजा की जाती है उसमें जागर पद्धति की आती है, जागर पद्धति। तो जो उत्तराखंड के कुमाऊं वाला क्षेत्र है ना, वहाँ की पौराणिक गाथा, गाथाएं हैं जागर के नाम से, जागर के नाम से प्रचलित हैं। जो उत्तराखंड साइड के होंगे उन लोगों को पता होगा। जिनका मुख्य उद्देश्य किसी रोग या भूत प्रेत से मुक्ति पाना होता है, उसे ही हम लोग क्या कहते हैं, जागर कहते हैं उत्तराखंड साइड में, ठीक। चलिए, और जो लोग उत्तराखंड से जरूर से जरूर कमेंट करें, देखें जरा कौन कौन लोग उत्तराखंड। ये रहा। इसके बाद आज तीस तक पूरा कर दिया जाएगा टेस्ट को। अभी ये छब्बीस नंबर का चार वीडियो और आ जाएगा धड़ाधड़, आप लोग देखते रहिए बस, ठीक है। चलिए, धन्यवाद।